कल स्री रटन ताता का निधन हो गया और आज मुझे वहाँ मुंबई जाना पड़ रहा है सबसे पहले तो मैं रटन ताता जी को बहुत मन पुर्वक स्रधान जली देता हूँ रटन ताता जी मेरा उनसे व्यक्तिगत भी गहरा परिचर रहा परन्तु नकेवल भारतिय उद्योग जगत के पूरे विश्वके एक सन्मानिय उद्योग रहे ताता समू का नेत्रुत्व करना ही अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है परन्तु उन्होंने ताता समू का नेत्रुत्व ऐसे समय में समाला जब टाटा समु को अनेक प्रकार के परिवर्थन करने याद जरूरी था और धायरिय पूर्वक बारी कि से अध्यायन करकर टाटा समु के सारे उद्योगों को और काम करने की पध्दती को दोनों को उन्होंने परिवर्थीत किया और पहले की तरह आज भी ताटा समू भारत के उद्योग जगत में एक ध्रूव तारा बनकर है उसमें रतन ताटा जी का बहुत बड़ा योगदान है देश के अंदर सूचिता के साथ अपने उद्योग का अपने समू का विकास करना देश के सारे काईदे कानून और रूल्स रेगूलेशन इसका पून तयब पालन करते हुए अपने उद्योग समू को प्रमुक स्थान पर बनाए रखना और इसके साथ साथ अपने ट्रस्ट के माध्यम से देश की सभी समस्याओं का समधान करकर एक अच्छा समाज बनाने का प्रयास पी करना चाहे अनुसंदान का ख्षेत्र हो चाहे मेनेजमेंट का ख्षेत्र हो चाहे एज्यूकेशन का ख्षेत्र हो चाहे कैंसर को कैंसर के इलाज की सारी सुविधाओं को देश के हर हिसे में पहुचाना हो रतन ताता जी के नेत्रुत में ताता समू ने इसको बहुत अच्छे से करकर दिखाया है आज सिर्यतन ताता जी हमारे साथ नहीं रहे हैं परनतु उन्होंने जो लेगसी छोड़ कर जा रहे हैं वो लंबे समय तक देश के अध्योगीक शेत्र में काम करने वाले नेत्रुत करने वाले सभी लोगों के लिए पत दर्सक बनेगी रास्ता बताती रहेगी इसका मुझे भरोसा है मैं आज इस्वर से प्रात्ना करता हूँ कि उनकी आत्मा को परमसानती अरपन करने का काम करें